तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के Geography की क्लास में। आज का क्लास बहुत मज़ेदार होने वाले हैं बाबू। सबसे पहले सेशन को शेयर कर दीजिए और लाइक के बटन को ज़रूर दबा दीजिए। एनीवे हमारा कहना काम था, आपको अच्छा लगे तो आप ज़रूर कीजिएगा। यहाँ देखिए 12 क्लास का हम लोग पढ़ने वाले हैं Geography chapter 8 nirman udhog. आखिरकार कौन कौन सी फैक्ट्री बनी। अंग्रेजों के ज़माने में भी भारत के कुछ ऐसे महान लोग थे जो अपना फैक्ट्री बैठाए थे, उसके बारे में इसमें यही सिर्फ जानना है। और ट्रिक इतना शानदार कि चुटकियों में याद हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। टेलीग्राम चैनल पर आप जाइएगा Gyapan Academy ऑफिशियल, तो उसमें आपको ये पूरा का पूरा जो भी नोट्स है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन एक चीज़ के लिए रेट क्या लेना है, मतलब एक चीज़ उसके लिए आपको करना पड़ेगा। इसको बहुत अच्छा तरीका से अगर आप पीडीएफ निकलवा लेते हैं तो निकलवा करके अच्छा तरीका से ऑब्जेक्टिव का प्रैक्टिस कीजिएगा, इतना ज़रूर कीजिएगा अपने Gyapan Academy के लिए, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि बेहतर नंबर बाबू आपका है, ठीक है। तो बस आपसे रिक्वेस्ट है, ऑर्डर नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग फर्स्ट देखते हैं। आ जाइए, जमशेद जी टाटा पहले ही है, वैसे ये जमशेद जी टाटा है कि कौन है ये आपको खुद बताना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे निम्न में से किस राज्य में टाटा इस्पात संयंत्र है? आपको पता होना चाहिए कि भारत में पहला औद्योगिक इस्पात जो है लोहा बनाने वाला, लोहा समझते हो, जैसे घर में छड़ वगैरह लगता है ना, ये सब लोहा बनाने वाला इस्पात सबसे पहले झारखंड में 1907 में स्थापित हुआ था। औद्योगिक में मतलब आधुनिक ज़माना में 1907 रट लीजिए, जमशेद जी टाटा द्वारा दिया गया था। लेकिन आप बताइए कि ये किसका इमेज है, ठीक है, ये आपको बताना है। रतन टाटा जी का है। यहाँ देखिए जमशेद जी टाटा द्वारा स्थापित यहाँ पे कंपनी थी, ठीक है। यहाँ के इस्पात के निर्माण के लिए ये देखिए इसी के नज़दीकी पतन को कोलकाता है। आपसे बताया जाएगा, क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं फिर आपको पूरा का पूरा दिखेगा, ठीक है। यहाँ देखिए किस नज़दीकी पतन से, ठीक है, इसका इस्पात होता था, तो यहाँ पे कोलकाता से, और यहाँ पे रेलवे जो मार्ग था वो मुंबई कोलकाता रेलवे मार्ग के निकट ये है। कौन? आपका लौह इस्पात जो है भारत का पहला, ठीक है। पानी कहाँ से आता था? कंपनी में पानी चाहिए तो स्वर्ण रेखा और ये गलत लिखा गया है थोड़ा सा, खरखोई नदी हो जाएगा ना, ठीक है। चलिए लोहा कहाँ से आता था? तो लोहा आता था नोआ मंडी और बादाम की पहाड़ी से लोहा वगैरह का उत्पादन। अब लोहा का मतलब लोहा का अयस्क, बक्साइड, ठीक है, सॉरी बक्साइड बोल रहे हैं, हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, ये सब चीज़ें। अब देखिए कोयला आता था, ये सब चीज़ें दिया गया है, आप देख लीजिएगा। अब आइए आपको अगर साफ दिख रहा होगा तो इसको याद कराते हैं कि भारत में लोहा बनाने वाली कितनी कंपनियां थी, इसको बहुत ही शानदार तरीका से समझते हैं। कर्नाटक में दो गो कंपनी थी। कितनी कंपनी? दो गो कंपनी। कैसे याद रखिएगा? विश्वेश्वरैया और विजयनगर, ये दो गो कंपनी कहाँ पे? कर्नाटक में। याद करने का तरीका बता रहे हैं। देखिए, विश्व को विजय करना, विजय माने जीतना, नाटक की बात कोई नहीं है, ये मामूली बात नहीं है। विश्व को विजय करना कोई नाटक की बात नहीं है, तो इससे आप याद रख सकते हैं। दूसरा, टाटा की कार झारखंड में है, तो टाटा से टाटा इस्पात और कार से बोकारो है ना जी यहाँ पे, तो याद रखिएगा टाटा की कार, टाटा की कार। यहाँ पे विश्व विजय करना आसान नहीं है, टाटा की कार झारखंड में है, ठीक है। उसके बाद से भारत की दुर्गा जी, अब आप बताइए कि दुर्गा पूजा होता है तो भारत में होता है, भारत में सबसे अच्छा दुर्गा पूजा बंगाल में होता है, ठीक है, कोलकाता वही, तो भारत की दुर्गा जी ये दोनों बंगाल हो जाएगा। तो याद रखिएगा विश्व विजय करना इतना आसान नहीं है, टाटा की कार है, ठीक है, और भारत की दुर्गा जी बंगाल में रहती हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये जो दुर्गापुर इस्पात बनाया गया था ये ब्रिटेन के सहयोग से बनाया गया था। किसके सहयोग से? ब्रिटेन के सहयोग से बनाया गया था, ये आगे हम लोग देखेंगे। उसके बाद से विशाखापट्टनम, यानी कि किसी को पटाना, यानी कि यहाँ समझिएगा विशाखापट्टनम, ये अंधे लोगों को पटाना बड़ी आसान होता है, आंध्र से आंध्र प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे देखिए भिलाई हो जाएगा छत्तीसगढ़, ठीक है, याद रखिएगा भिलाई हो जाएगा छत्तीसगढ़। आगे ट्रिक इसका बहुत शानदार एक है, उसमें याद हो जाएगा। सबसे आसान ट्रिक है सलेम इस्पात, सेलम या सलेम इस्पात कहाँ है, तो इसमें भी लम है और तमिल में भी ल और म है, ठीक है, तो सलेम इस्पात तमिलनाडु में हो जाएगा। चलिए फटाफट क्वेश्चन को शुरू करते हैं। यहाँ देखिए भारतीय लौह इस्पात का इमेज आपको दिखाई दे रहा होगा। भारतीय लौह इस्पात और इस्पात कंपनी की रेल मार्ग किस रेल, किस यहाँ पे होगा की अस, किस रेल मार्ग के समीप था, तो यहाँ मुंबई और कोलकाता, आपका ऑप्शन 2 का ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। मुंबई और कोलकाता रेलवे मार्ग के पास भारतीय लोहा और इस्पात कंपनी है। चलिए यहाँ पे और भी कुछ रेल मार्ग, टाटा इस्पात और भिलाई इस्पात, ये मुंबई और कोलकाता रेलवे के हैं। टाटा और भिलाई याद रखिएगा, बिल्ली को टाटा बोलिएगा, ठीक है, मुंबई में, तो मुंबई और कोलकाता क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, मुंबई कोलकाता रेलवे मार्ग। अगला यहाँ पे देखिए भारतीय लौह इस्पात कंपनी, ये कौन सा है जी, तो यहाँ पे कोलकाता और आसनसोल रेलवे के पास है, रेलवे मार्ग के पास है भारत वाला, ठीक है, भारतीय लौह इस्पात कंपनी। अब थोड़ा सा आगे क्वेश्चन देखते हैं। आगे क्वेश्चन है, ये देखिए भारतीय लौह इस्पात कंपनी, ठीक है, का यहाँ पे इमेज दिख रहा है। भारतीय लौह इस्पात कंपनी अपना पहला कारखाना किस स्थान पर खोली थी? तो अपना पहला कारखाना, ऑप्शन आप इसको देखिए, ऑप्शन चेन्नई की, मुंबई की, हाजीपुर की, हीरापुर। तो हीरापुर में भारतीय, याद रखिएगा भारत वाला क्या हो जाएगा, भारतीय इस्पात कंपनी हीरापुर, ठीक है। अब यहाँ बात करें कि भारतीय इस्पात कंपनी जो थी ये लोहा सी भूमि से लाती थी, सी भूमि झारखंड में है, और जल दामोदर नदी से लाती। दामोदर की सहायक एक नदी है बराकर, कौन सी नदी? बराकर नदी है, लेकिन आपको कभी अधिकतर देता है दामोदर। तो यहाँ से लोहा कहाँ से निकाला जाता था? सी भूमि से, शुद्ध किया जाता था ले जाके भारतीय लौह इस्पात में। कोयला रानीगंज, झरिया, रामगढ़, ये दामोदर की ही घाटी है। अगला क्वेश्चन है Visvesvaraya iron and steel workshop, Visvesvaraya, इसका भी आपको ट्रिक बताएंगे, आप थोड़ा देर के लिए थोड़ा पेशेंस रखिए, ठीक है। विश्वेश्वरैया क्या हो जाएगा? तो 4 नंबर का आपका आंसर क्या होगा? आप फटाफट आंसर दीजिए, 4 नंबर का आंसर क्या होगा? 4 का विश्वेश्वरैया भद्रावती नदी के पास है, ये आप याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे देखिए तो स्वर्ण रेखा और खरखोई नदी टाटा लौह इस्पात यानी टिस्को जिसको बोला जाता है, इसके द्वारा, इस नदी के द्वारा भी इस कंपनी में पानी जाता है, ठीक है। बराकर नदी ISS हो जाएगा, ठीक है, यही भारतीय इस्पात कंपनी विश्वेश्वरैया यही है। देखिए यहाँ पे जूम आउट थोड़ा कर रहे हैं, Visvesvaraya iron steel and work षड्यंत्र भद्रावती नदी, यहाँ लिखा है ना, ठीक है। इसका प्रारंभिक नाम मैसूर लोहा था, ठीक है, इसको देख लीजिएगा आप। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन तो बहुत शानदार है। देखिए तो देखते हैं कितना लोग इसका आंसर लगा पाते हैं। किस लौह इस्पात को चलाने में लकड़ी को जला करके, सोचिए कि बहुत सारा कंपनी बना है ना, तो हर कंपनी के लिए कोयला की जरूरत है, लेकिन एक ऐसी ये कंपनी है जिसके पास औकात नहीं थी, उतना पैसा नहीं था, तो लकड़ी को जला के कोयला के रूप में बदल के तब अपना कंपनी चलाई। यानी कि किस लौह इस्पात को चलाने में लकड़ी को जला करके बनाए गए चारकोल का उपयोग करके ईंधन के रूप में होता था। तो आप बताइए, अगर आप पूरे विश्व पर राज करना चाहते हैं तो छोटे छोटे चीज़ों से स्ट्रगल करना पड़ता है, यानी विश्व स्वराया हो जाएगा इसका आंसर, याद रखिएगा। द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब हुई थी? तो ये हो जाता 56 में, 51 से लेकर के और 56 तक प्रथम पंचवर्षीय योजना, 56 से आगे 5 साल जोड़ लीजिए, ठीक है, वो हो जाएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना। राउरकेला, ठीक है, इस्पात उद्योग जो भी है, इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से बना है? तो आप बताइए। देखिए समझिए, बहुत लोगों को केला जमता है और बहुत लोगों को केला नहीं जमता है, खाने में अच्छा नहीं लगता है, जैसे कि खांसी सर्दी का डर रहता है। तो केला जमता है, जमता है से जम लिखा है ना, जर्मनी हो जाएगा। राउरकेला किसके सहयोग से? जर्मनी के सहयोग से। यहाँ देखिए, राउरकेला इस्पात उद्योग जो है वहाँ हीराकुंड परियोजना से, यानी कि इस नदी के द्वारा पानी या विद्युत बनाया जाता है। लेकिन दुर्गापुर जो था वो विद्युत दामोदर घाटी से बनाया जाता है। राउरकेला हीराकुंड से और दुर्गापुर इस्पात जो है दामोदर घाटी कॉरपोरेशन से बनाया गया है। ट्रिक याद कीजिएगा, समझिएगा। केला नहीं जमा तो राउरकेला जमा से जर्मनी से बनाया है, ठीक है। और ये कहाँ पे है? तो उड़ीसा में। केला नहीं जमा तो उड़ी बिलाई रूस, देखो यहाँ पे केला नहीं जमा तो उड़ गई। अब उड़ गई तो बिलाई कहाँ चली गई? बिलाई रूस कर छत पे चली गई, ठीक है। जब बिल्ली को केला नहीं जमा था, माने अच्छा नहीं लगा था, तो बिलाई उड़ गई थी और उड़ करके वो बिलाई कहाँ चली गई? रूस करके छत पर चली गई। इससे क्या हो जाएगा? राउरकेला जर्मनी में, और ये कहाँ पे पड़ेगा? राउरकेला उड़ीसा में पड़ेगा, जर्मनी के सहयोग से बना है। और भिलाई, भिलाई किसके सहयोग से? रूस के सहयोग से। ये भिलाई है कहाँ? भिलाई इस्पात छत्तीसगढ़ में है, तो छत से छत्तीसगढ़, तो याद रखिएगा। राउरकेला नहीं जमा तो उड़ गई, और उड़ के कहाँ चली गई? भिलाई रूस कर कहाँ चली गई? छत पे चली गई। इससे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अब आपसे हम अगर हटा के पूछे भी तो बता दीजिएगा। आप बताइए कि भिलाई जो है वो कौन से राज्य में है? मतलब अगर बात करें कि भिलाई इस्पात उद्योग कौन से राज्य में है, तो भिलाई कहाँ उड़ के चली गई थी? छत पे, तो छत्तीसगढ़, ठीक है। ऐसे आप याद रख सकते हैं। यहाँ देखिए भिलाई वाला बनाया गया था यहाँ पे 1959 में रूस के सहयोग से। भिलाई रूसी थी ना। बोकारो, ठीक है, बोकारो भी रूस के सहयोग से, तो दो भिलाई और बोकारो, ठीक है, याद रखिएगा ये रूस के सहयोग से बना है। और राउरकेला, तो केला जमा नहीं तो जर्मनी से, जो कहाँ है उड़ गया तो उड़ीसा में, ये भी बना था 1959 में। दुर्गापुर, दुर्गापुर कहाँ हो जाएगा? ब्रिटेन में के सहयोग से बना है और ये पश्चिम बंगाल में है। 1962 में बना, 1964 में बोकारो वाला बना था, यानी कि ये वाला 1964 में बना था। तो पहला 59, दो गो 59, एक 62 और एक 64, याद रखिएगा आप, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अगला है भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना, आ गया ना बात, किस देश के सहयोग से छत्तीसगढ़ में हुआ था? तो भिलाई कहाँ हो गई थी? रूस गई थी, तो रूस के सहयोग से। यहाँ ऑप्शन देखिए, कमेंट कीजिएगा ना ट्रिक तो आपको याद हो जाएगा। कमेंट फटाफट कीजिए, जितना ट्रिक बता रहे हैं ना वो बिल्ली वाला कमेंट ट्रिक जो भी है उसको कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए दुर्गापुर देखिए तो कितना खतरनाक है ये वाला इस्पात, ठीक है। यहाँ देख रहे हो ना दुर्गापुर वाला, तो यहाँ देखिए दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस राज्य में? तो दुर्गा जी कहाँ पे? पश्चिम बंगाल। दुर्गा जी पश्चिम बंगाल में ब्रिटानिया बिस्किट खा रही थी, तो ब्रिटानिया से हो जाएगा ब्रिटेन, ब्रिटेन के सहयोग से बना है। ब्रिटेन के सहयोग से 1962 में दुर्गापुर ला बना था। रानीगंज और झरिया से कोयला मंगाया जाता है। वैसे एक बात जान लीजिए, कोयला अधिकतर झारखंड से ही मंगाया जाता है, ये सब झारखंड वगैरह में है, ठीक है। नोआ मंडी से लोहा मंगाया जाता है और विद्युत दामोदर से। तो सबसे ज़्यादा इसमें इलेक्ट्रिक देखना विद्युत कहाँ से? दामोदर नदी से मंगाया जाता है। और एक और बात बता दें कि ये बंगाल की शोक बोला जाता है इसी नदी को।
बोकारो इस्पात संयंत्र को विद्युत कहाँ से प्राप्त होता है? बोकारो आप बता सकते हैं यहाँ 10 नंबर का आंसर। तो बता रहे हैं सबसे ज़्यादा दामोदर नदी है ना, तो दामोदर को टिक कर लीजिएगा। सलेम, इसका तो ट्रिक क्या लगाना है, तो बहुत आसान है। सलेम इस्पात उद्योग, सलेम ल आ म है तो तमिल में ल और म है, तमिलनाडु हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन औद्योगिक जिला है? कानपुर, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। बाकी सब नहीं है उतना औद्योगिक, औद्योगिक मानी मशीन वाला जिला, ज़्यादा मशीन वगैरह है। यहाँ देखिए, उड़ीसा में सॉफ्टवेयर तकनीक पार्क अवस्थित है, कहाँ पे? उड़ीसा के भुवनेश्वर, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में है, पुरी में नहीं है। चलिए उसके बाद से भिलाई स्टील संयंत्र कोयला कहाँ से प्राप्त होता है? भिलाई वाला में। आप बताइए यहीं पे कि जो भिलाई है, भिलाई स्टील किसके सहयोग से बना है? तो भिलाई रूस गई थी ना, तो रूस के सहयोग से। वैसे ये आपको बता दें कि कोरबा हो जाएगा, कोरबा से कोयला मंगाया गया था। नीचे कुछ कंटेंट लिखे भी होंगे, कोरबा और करगली, ये दो जगह से कोयला प्राप्त किया जाता है भिलाई के लिए, और विद्युत प्राप्त किया जाता है कोरबा ताप शक्ति से। तो दोनों आप याद रखिएगा, भिलाई वाला कोरबा। ठीक है, सूती कपड़ा उद्योग, बात करें हम सूती कपड़ा उद्योग में सबसे अधिक उन्नत राज्य महाराष्ट्र है। देखना महाराष्ट्र नहीं, मुंबई वगैरह इलाका में बड़ी सूती होता है। भारत में इस साइड मुंबई है, इस साइड सॉरी भारत में इस साइड मुंबई में सूती कपड़ा और इस साइड पश्चिम बंगाल में कौन सा जूट होता है। अगला देखिए, यहाँ पे बता भी दे कि सबसे पहला कंपनी कौन थी, तो यहाँ पे कब खोला गया, तो 1854 में खोला गया, कावस जी नाना जी डाबर के जो द्वारा खोला गया था मुंबई में ही। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक चीनी उत्पादक वाला राज्य कौन है? तो ये चीनी सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? महाराष्ट्र, लेकिन अभी के हिसाब से उत्तर प्रदेश, लेकिन आपकी किताब में क्या दिया है? महाराष्ट्र दिया है। ठीक है, अब 2 नंबर पे उत्तर प्रदेश दिया है, लेकिन यहाँ देखिए उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर आता है, 2 नंबर पे यूपी आता है, यूपी 2 नंबर पे आता है। सलेम किससे संबंधित है? तो सलेम बताया था ना, तमिलनाडु में है, लोहा इस्पात उद्योग है, लोहा बनाना। इस लेसन में खाली लोहा है, सोना वोना तो है नहीं। ठीक है, विजयनगर इस्पात केंद्र किस राज्य में है? तो आपको बताए थे कि विश्व को विजय करना कोई नाटक की बात नहीं है, तो विश्वेश्वरैया और विजयनगर कर्नाटक में है। ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा चीनी उद्योग का केंद्र है? तो कोयम्बटूर हो जाएगा। यहाँ पे कौन हो जाएगा? कोयम्बटूर। 19 नंबर हो जाएगा, 19 का आपका सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा, एक और बता दें, दक्षिण भारत का यहाँ पे क्वेश्चन में होना चाहिए कि दक्षिण भारत का होना चाहिए, तो ये हो जाएगा, क्योंकि भारत के दक्षिण भारत में ही तो कोयम्बटूर तमिलनाडु में पड़ता है।
चलिए तो यहाँ पे देखते हैं, देखिए तो यहाँ चीनी मिल है और यहाँ पे ट्रक पे ईख लाद करके जा रहा है ना। निम्नलिखित में से कौन सा चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? तो यूपी चीनी में 2 नंबर पे आता है, चीनी का कटोरा है, गन्ना वगैरह बोला जाता है। भारत में सबसे पहले स्थापित की गई लौह इस्पात कंपनी कौन है? सबसे पहले भारत में टाटा लौह इस्पात कंपनी 1907 में स्थापित हुआ, जमशेद जी टाटा के द्वारा। कहाँ पे? झारखंड में, ठीक है। अब देखिए सोलापुर किस उद्योग से संबंधित है? लौह इस्पात, एल्युमिनियम, सीमेंट, सूती वस्त्र। सोलापुर सूती वस्त्र से रिलेटेड, ठीक है। अब आ जाइए, भारत में नई औद्योगिकरण नीति की घोषणा कब हुई? नई औद्योगिकरण नीति का मतलब होता है कि नया तरीका से व्यापार किया गया। मतलब पहले ना अपने अपने देश में व्यापार होता था, लेकिन बाद में जब औद्योगिकरण पूरा फैल गया मशीन, तो आप किसी भी देश के हों, दूसरे देश में अपना दोस्ती का हाथ बढ़ाइए और दूसरे देश में जाके व्यापार कीजिए। इसी को हम लोग भूमंडलीकरण भी कहते हैं, यानी कि एक पूरे विश्व में की अर्थव्यवस्था, यानी पूरे विश्व के बाजार को एक जगह इकट्ठा कर दिए, यानी पूरे विश्व के लोगों को इकट्ठा कीजिए, एक ऐसा बाजार बनाइए जिसमें सभी लोग अपना सामान वामान बेचे। ब्रिटेन का हम लोगों के पास आए, हम लोग का ब्रिटेन के पास जाए, तो इस चीज़ को भूमंडलीकरण कहते हैं, जो 1991 में ये स्थापित हुआ था। तो ये याद रखिएगा 1991। और अगर दूसरा क्वेश्चन पूछ दे कि भूमंडलीकरण, निजीकरण या फिर उदारीकरण, वैश्वीकरण, कुछ हो पूछ दे ये कब शुरुआत हुआ, तो ये जितना भी करण वाला है 1991 हो जाएगा। स्वेज नहर, अब पूछिएगा सर ये स्वेज नहर कहाँ है, तो यहाँ देखिए, यहाँ अपना भारत है और भारत के साइड में एक गली जैसा है, तो ये गली तो ध्यान से देखिएगा, इसको थोड़ा सा और जूम करें, फट रहा होगा यहाँ पे, इसको ये पूरा नहर को साफ करके इस पार से इस पार तक पूरा नहर ये बना दिया गया है स्वेज नहर, व्यापार करने के लिए। क्यों व्यापार करने के लिए? क्योंकि इधर से आने में बड़ी दूर पड़ रहा था इंडिया आने में, इसी के लिए स्वेज नहर को खोल दिया गया था। कब खोला गया था? जब गांधी जी का जन्म हुआ था। तो 1869 में गांधी जी का जन्म हुआ था ना, तो इसी वक्त इस स्वेज नहर को खोल दिया गया था मुंबई से व्यापार करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे देख भी लीजिए, यहाँ एक मिनट, हाँ यहाँ देखिए, व्यापार के उद्देश्य से स्वेज नहर को 1869 में खोला गया, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। और क्या यहाँ पे लिखा है, कोलकाता, ये देखिए उत्तर में विकास, यहाँ पे इसका विकास हुआ है, कोलकाता से हावड़ा के बीच में ये सब हुआ है, ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? केरल में है, इसमें तो कुछ है ही नहीं, क्वेश्चन में जान ही नहीं है। अगला क्वेश्चन, किस नगर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? कोयम्बटूर को कहा जाता है, वही कोयम्बटूर तमिलनाडु में है, ठीक है, मैनचेस्टर बोला जाता है, मैनचेस्टर कपड़ा उद्योग है, ठीक है।
यहाँ पे लिख दिए दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। बिस्किट, बिस्कुट खाते हो ना, तो बिस्किट उद्योग किस प्रकार का उद्योग है? उपभोक्ता उद्योग है, उसको ना हम ही लोग ना खरीदते हैं, उपभोक्ता। बाह्य स्रोत सहायक, बाह्य स्रोत का मतलब होता है बाहर से, कहाँ से, मान लो विदेशों से हर प्रोडक्ट सामान वगैरह आता है, काहे लिए आता है जी? क्या दक्षता सुधारने के लिए कि कीमत घटाने के लिए? नहीं जी, ये आपका आंसर हो जाएगा ये वाला, विकसित देशों में रोजगार बढ़ाने के लिए आता है, ठीक है, ताकि किसी भी देश में कंपनी बैठाओगे तो वहाँ के लोग उस कंपनी में काम करेंगे तो रोजगार बढ़ेगा। निम्नलिखित में से कौन लौह इस्पात उद्योग का केंद्र है? ठीक है, लोहा का इस्पात राउरकेला ना था जी, ठीक है, अकेला जर्मनी के सहयोग से बना था क्योंकि केला जमता है ना बिल्ली को। यहाँ देखिए, इनमें कहाँ स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद लोहा का कारखाना खुला? तो राउरकेला, राउरकेला हो जाएगा, क्योंकि ये खुला था 1959 में, राउरकेला 1959 में, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे लिख भी दिए हैं, राउरकेला 1959 जर्मनी के सहयोग से बना था क्योंकि केला जमता था। आपको रटा दे रहे हैं, टेंशन मत लीजिए। निम्नलिखित में से कौन लौह इस्पात कारखाना समुद्र तट के किनारे है? तो ये तमिलनाडु वाला सलेम या सेलम हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन 31 नंबर देखिए, तमिलनाडु में किस स्थान पर लोहा इस्पात कारखाना स्थापित है? तो तमिलनाडु के सलेम। ये डबल क्वेश्चन हो गया है का जी, एक मिनट रुक जाइए। इनमें से कौन 30 नंबर का आंसर ये ना है, ठीक है, तो 30 का ठीक तो है। और 31 नंबर रुक जाओ, तमिलनाडु में किस स्थान पर, तमिलनाडु की बात, तो तमिलनाडु वाला तो यही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन 32 नंबर है, किस स्थान पर लौह इस्पात जो है बाबा बुदन की पहाड़ी से लोहा प्राप्त किया जाता है? तो ये ऑलरेडी 32 नंबर का आपका आंसर हो जाएगा भद्रावती। इसके नीचे हम कंटेंट लिख दिए हैं, यहाँ देखिए विश्व सोरया जो आयरन स्टील था ना, इसी के लिए इसमें मतलब इसके में इसको बनाने के लिए कोयला की ज़रूरत पड़ेगी ना, इसमें लोहा बनेगा तो, क्योंकि लोहा को तपाना पड़ता है, ठीक है, तो कोयला वो बाबा बुदन की पहाड़ी से लाया गया था, ये आप याद रखेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछ दे कि सबसे पहले लकड़ी को जला के कोयला बनाया गया था, तो भी विश्व सोराया भी हो जाएगी, क्योंकि विश्व पर राज करना है। बोकारो इस्पात का केंद्र है, मिश्रित क्षेत्र, निजी क्षेत्र, अरे बोकारो सरकारी क्षेत्र है, सरकारी माने सार्वजनिक क्षेत्र, सार्वजनिक माने जिस पर सरकार का अधिकार हो, ठीक है। यहाँ देखिए अगला है कि मुंबई में पहला आधुनिक सूती वस्त्र कारखाना की स्थापना किया गया, क्यों किया गया? मुंबई एक पतन है, पतन का मतलब हारना नहीं होता है, वहाँ पे जहाजें वगैरह आ करके बंदरगाह, मतलब बंदरगाह को समझ लो एक तरह से कहते हैं। मुंबई एक वित्तीय केंद्र है, सही बात है, ये भी है। यह कपास उत्पादन क्षेत्र के निकट है, तो कपास होता ही है यहाँ पे। इनमें से सभी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए 35 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पहला आधुनिक सूती वस्त्र कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? तो पहला हुआ था मुंबई में, सबसे पहले मुंबई में ही तो हुआ था। 36 नंबर क्वेश्चन, भिलाई, वही भिलाई उड़ी छत पे, ठीक है, भिलाई यहाँ पे हो जाएगा। इस्पात संयंत्र किस राज्य में? छत्तीसगढ़ में, छत लिखा है ना, छत्तीसगढ़ में। एंड इसका लास्ट क्वेश्चन है शायद, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों पर नियंत्रण किसका नियंत्रण होता है? तो सार्वजनिक क्षेत्र में सरकार का नियंत्रण होता है। अभी तो बताएं, ध्यान से देखिएगा। तो आप कमेंट कीजिए कि आज का सेशन कैसा लगा। आप जितना कमेंट कीजिएगा उतना ही मेरे अंदर मोटिवेशन आएगा और भी ज़बरदस्त क्लास बना करके लेकर के आएंगे। कुछ बाबू लोग और बबुनी लोग कमेंट की थी, ठीक है, कि सर क्वेश्चन कुछ कम हो रहा है, तो अब कुछ क्वेश्चन ही, अब तो पूरा किताब का ही निचोड़ निकाल के रख दे रहे हैं। तो आज का ये सेशन कंप्लीट हुआ, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और हिस्ट्री का सेशन अब 6 बजे से शुरू होने वाला है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद और खुदा हाफिज़।